नमस्कार, जय जगन्नाथ। आज से लगभग 500 साल पहले उड़ीसा के पांच महान संतों ने लिखे थे भविष्य मालिका। एक समय ऐसा था भविष्य मालिका केवल ही केवल उड़ीसा के स्तर पर था, वो भी जो आज के डेट में पोथी है और उड़ीसा में जो लुप्त गुफाएं हैं उसके अंदर छुपा हुआ था। लेकिन आज समय बदल चुका है। मालिका यानी भविष्य मालिका केवल उड़ीसा स्तर पर ही नहीं, राष्ट्रीय स्तर पर पहुंच चुका है तथा विश्व पटल पर भी पहुंच चुका है। आखिरकार भविष्य मालिका में क्या लिखा है, जो लिखा है उसमें से कितनी बातें वो सच साबित हो चुके हैं। मेरे हाथ में है एक लिस्ट, लिस्ट पर एक नज़र डालते हैं। मालिका के अनुसार क्या सच में 22 पहाड़ में मछली तैरेगा? खाली इतना ही नहीं, ये भी लिखा है क्या सच में नील चक्र को पानी का बहाव छुएगा? साथ ही ये भी लिखा है हमेशा के लिए जगन्नाथ मंदिर का दरवाज़ा बंद हो जाएगा। मालिका में जो बोला गया है कि चंडी चामुंडाएं चारों ओर घूमेगी, और इसके साथ ये भी लिखा है कि यह सच है या काल्पनिक है, क्या सच में ये सब कुछ होगा या हो चुका है? ये भी लिखा है क्या सच में रत्न सिंहासन में महाप्रभु जगन्नाथ जी विराजमान नहीं होंगे? क्या पवित्र रथ यात्रा हमेशा के लिए बंद हो जाएगा? क्या सही में पुरी में स्थित कल्प वृक्ष जल जाएगी? ये भी लिखा है क्या पूरा विश्व मौत का तांडव दिखेगा? ये सब चीज़ें मालिका में लिखा गया है। मेरे हाथ में एक लंबी लिस्ट, आइए नज़र डालते हैं। क्या बंद हो जाएगा इंटरनेट और ठप हो जाएगा बैंकिंग सिस्टम? क्या सैटेलाइट कनेक्शन भी कट जाएगा और मोबाइल हाथों का खिलौना बन के रह जाएगा? इसके साथ साथ ये भी लिखा है कि जल प्रलय के बारे में 2030 तक भारत का 13 छोटे और बड़ी शहर पानी में हमेशा के लिए डूब जाएगा। इसके साथ साथ मुंबई, मुंबई के साथ साथ विशाखापट्टनम, वहाँ मद्रास, चेन्नई और उड़ीसा के पुरी और पारादीप ये भी शामिल है। क्या सच में हीराकुद बांध जो है टूट जाएगा? हीराकुद बांध जो है मतलब बहुत बड़ा सा बांध है उड़ीसा के। उसके साथ साथ जो मालिका में लिखा गया लिखा है कि पंजाब में जो है भाखड़ा नंगल डैम वो, और उत्तराखंड में जो है चमेली डैम वो भी टूटेगा। तो इसके साथ साथ ये लिखा है कि हीराकुद बांध टूटेगा, उड़ीसा का 60% पानी में डूब जाएगा। ये सब चीज़ें मालिका में लिखा है। भाखड़ा नंगल डैम भी टूटने के साथ साथ भारत भी पानी में डूब जाएगा, बदल जाएगी मौसमी चक्र। उड़ीसा के नमालपीठ स्थित बट वृक्ष के सभी पत्ते झड़ने के साथ साथ क्या मिलेगी अंतिम प्रलय का संकेत? हाँ, यहाँ पे एक चीज़ सामने आ रहा है कि नेमल मठ जो है वो उड़ीसा के जो कटक जिला है उसी के अंतर्गत ही आता है और वो है संत, जो पंच सखाएँ हैं, पांच महान संत हैं, उसमें से जो अन्यतम है संत Achyutânanda Das जी के वो साधना पीठ है, उसको हम कहते हैं नेमाल अच्युतानंद गादी। तो वहाँ पे जो बट वृक्ष होता है, पवित्र बट वृक्ष होता है, उसके पत्ते जो है पिछले साल ही सभी पत्ते जो है किसी कारण नीचे गिर गए थे और पुनः कुछ महीने के बाद उसमें पत्ते आ गए थे। ये लिखा था और ये सच में रूपांतरित हुआ। तो ये भी लिखा गया है लोगों के घर के दरवाज़ा हमेशा के लिए बंद हो जाएगा। ऐसा कुछ समय आएगा जैसे कोरोना के टाइम पे हुआ, लोगों ने अपने अपने दरवाज़ा बंद करके अंदर ही रहे। तो क्या ऐसे आगे भी होगा? ये मालिका में लिखा है। गांव-गांव में लोमड़ी घूमेंगे, पूरी दुनिया में फैल जाएगी अनजानी बीमारी। मतलब कोरोना तो आ चुका है, ऐसे मालिका में लिखा है कि चौंसठ योगिन यानी चौंसठ बड़े बड़े बीमारियां भी आएंगे। अनजान बीमार के सामने घुटना टेकेंगे डॉक्टर और विशेषज्ञ। डॉक्टर और विशेषज्ञ का ज्ञान भी यहाँ कहीं काम नहीं करेगा। हम देख भी चुके हैं कोरोना के मेडिसिन कितने दिन लग गए, मतलब उसको हमने ठीक तरीके से नहीं कह सकते हैं कि वो सच में कामयाब हुआ। आगे चल के सभी धर्म ग्रंथ को फेंका जाएगा, ये भी होगा। तो मालिका में एक्चुअली ये लिखा है जो मतलब आज कभी सोच नहीं सकते, आपका कान कभी सुना नहीं, आपका आंखें कभी देखा नहीं, वही होगा। तेरह दिन का पक्ष भी पड़ेगा आगे। श्री जगन्नाथ मंदिर से बार बार पत्थर गिरेंगे, ये हो चुका है। मालिका में लिखा है, जो कि उड़िया में ये लिखा है कि औंला बेढ़ारू जबे पत्थर खसिब कलंकी देवको सेबे चिंता जे ग्रासिब। एक्चुअली पूरी जगन्नाथ मंदिर के अंदर एक है औंला बेढ़ा, तो वहाँ पे पत्थर जो है गिरा है। तो देखिए 500 साल पहले ये लिखा गया था, औंला बेढ़ारू जबे पत्थर खसिब कलंकी देवको सेबे चिंता जे ग्रासिब। तो 500 साल पहले ही लिखा गया था, 1991 साल में ये हुआ था। आंवला बेढ़ा जो है वहाँ पे पत्थर गिरा। तो हम कैसे मान नहीं सकते हैं, कैसे हम नहीं मानेंगे कि मालिका जो है वो कहानी है। मालिका में जो कुछ भी लिखा है वो एक एक अक्षर के साथ वो सच में रूपांतरित हो रहा है और आने वाले समय में भी हम यही सब दिखेंगे। तो इसमें यह भी लिखा है कि चारों धाम से नकारात्मक संकेत बार बार मिलेंगे। ये भी लिखा है महाप्रभु श्री जगन्नाथ जी को रुसिया चुरा कर ले जाएगा। बेरी स्टेशन में ट्रेन का इंजन रुक जाएगा। वर्तमान यह इंजन पश्चिम बंगाल के सियालदह स्टेशन में है। तो यहाँ पे एक है बेरी स्टेशन, वो जाजपुर जिला में आता है। तो वहाँ पे ऐसा है कि वहाँ पे एक छोटा सा स्टेशन है, पीएच पब्लिक हॉल उसको मान सकते हैं, बड़ा स्टेशन तो नहीं है। तो वहाँ पे जब रसिया महाप्रभु श्री जगन्नाथ जी को चुरा के ले जाएगा, और वो भी ट्रेन में। और वो है कि मतलब एक छोटा सा इंजन है जिसको हम, हम कहते हैं पगला इंजन, पाती इंजन। वो अभी क्या कहाँ है, मालिका के मुताबिक पश्चिम बंगाल के एक सियालदा, सियालदा एक जगह है, वहाँ पे है। हम लोग हाल ही में वहाँ पे गए थे। वहाँ पे हमने जो ऑफिशियल जो हमें संदेश ये मिला, सूचना मिला कि वो अभी वहाँ पे भी नहीं है, वो शिफ्ट किया गया है तमिलनाडु की जो है पेरुम्बतूर, वहाँ पे शिफ्ट किया गया है। क्या दोबारा भी वो सियालदा आएगा? और अंतिम लीला के समय में ये सब चीज़ें होगा, सच में रूपांतरित होगा। तो आगे चल के ये भी लिखा है कि एक बार फिर से पंचसखा एक बार फिर से जन्म लेंगे। कहाँ जन्म लेंगे इसके बारे में मतलब अलग-अलग जो है ग्रंथ अलग-अलग सूचनाएं देते हैं। वो लिखा है कि बौला घड़ियाल और चीतल मछली के कांटे से माँ के द्वार बनाया जाएगा, यह भी लिखा है। कई सारे ग्रंथ, कई सारे पोथियाँ ये प्रमाण देता है जो बौला घड़ियाल है और चीतल की जो मछली है वो दोनों एक साथ मिलेंगे और तब जल प्रलय होगा समग्र उड़ीसा में। और वहाँ पे जहाँ पे मिलेंगे वहाँ पे जो है माता जी के जो मंदिर का जो द्वार है वहाँ उनका दरवाज़ा बनेगा। ये भी लिखा है कि तेरह मुस्लिम राष्ट्र एकत्र होकर भारत पर हमला करेंगे, ये भी लिखा है। तेरह मुस्लिम राष्ट्र जो है वो एकजुट हो जाएंगे और भारत के ऊपर हमला का ऐलान करेंगे। खाली इतना भी नहीं, ये भी लिखा है कि सात दिन सात रात अंधेरा होगा। सात दिन सात रात अंधेरा के बारे में कई सारे पोथी, कई सारे ग्रंथ बार बार प्रमाण देते हैं। उड़ीसा के पंचसखाओं के साथ साथ जो हमारे सत्रह और भी जो भविष्य जानकार हैं उन्होंने भी यही चीज़ लिखे हैं बार बार कि सात दिन सात रात अंधेरा होगा। खाली इतना ही नहीं, पाश्चात्य के जो नॉस्ट्राडामस हैं, बाबा वेंगा हैं, उन्होंने भी वही सात दिन सात रात डार्कनेस के बारे में भी लिखे हैं उनकी किताब में। उसके साथ साथ ये भी लिखा है कि उसी दौरान रात के अंधेरे में चारों ओर घूमेगा सोलह सुदर्शन चक्र। जब सात दिन सात रात अंधेरा होगा उसी दौरान सोलह सुदर्शन चक्र जो है वो अंधेरे में घूमेंगे, ये भी लिखा गया है। और उस दौरान भैरवी की जो गर्जना सुनकर सभी लोग अपने अपने घर पे छुप कर बैठेंगे, ये भी लिखा है। भैरवी की जो गर्जना है वो भी बार बार इसमें जिक्र किया गया है कि भैरवी की गर्जना, भैरवी की डाक जब सुनाई देगा तो लोग अपने घर पर छुप के बैठ जाएंगे, ये लिखा है। इसके साथ साथ देखिए और क्या लिखा है, इसमें लिखा है कि तबाही मचाने वाले सुनामी का लहर माँ बिरजा के पैर छुएगी। ऐसा भी सुनामी आएगा, बिल्कुल तबाही मच जाएगा। और वो सुनामी का लहर, यहाँ उड़ीसा में एक जिला है उसका नाम है जाजपुर। जाजपुर में जो बिरजा के मंदिर है, माता बिरजा के मंदिर है, माता बिरजा के पैर तक वो लहर जाके छुएगा। मालिका में ये बात साफ साफ लिखा गया है। इसके साथ ही ये भी लिखा गया है कि एक ही तिथि में हो गए अमावस्या और संक्रांति, और ये बार बार होगा एक ही तिथि में, जबकि नकारात्मक संकेत है। एक ही तिथि में संक्रांति और अमावस्या जो है बार बार हमें देखने को मिलेगा। इसके साथ साथ ये भी लिखा है, आसमान में दिखेगी इंदु के बाद बिंदु और मिलेगी कल की उदय के संकेत। तो इंदु के बाद बिंदु मतलब इंदु जो है वो चांद, और चांद के ऊपर रहेगा तारा। तो ये जो है एक जो विशेष दृश्य है ये भी हमें देखने को मिलेगा। कई बार ये इसका संकेत जो है बार बार मिल मिल भी चुका है। तो इसका मतलब यही है कि भगवान कल्कि का उदय का संकेत वो बनेगा। आसमान में गिरेगा उल्का और जल उठेगा समग्र विश्व, ये भी लिखा है। इसमें यह भी लिखा है कि ऐसा भी एक दिव्य समय आएगा, आसमान में दिखाई देगा देवध्वज। जो देवध्वज है वो भी आसमान में दिखेगा। जो भक्त है, भक्त जो हैं खा के केवल ही केवल वो लोग उसको देख पाएंगे। मालिका में कई बार ये लिखा है, काले घोड़ा और सफ़ेद घोड़े में महाप्रभु कल्कि भगवान आकर दुष्टों का संहार करेंगे। तो ब्लैक हॉर्स वाइट हॉर्स इसके बारे में भी लिखा गया है। काला घोड़ा और सफ़ेद घोड़ा चढ़कर भगवान कल्कि महाप्रभु आएंगे और दुष्टों का संहार करेंगे। और इसके साथ साथ ये भी लिखा है कि बारह हाथ लंबा तलवार भी निकलेगा। तो यहाँ पे मालिका का एक पद मुझे याद है, वहाँ लिखा है कि सारला करिबे कुटल बौल कटक लागिबा गोल बारह हाथ खंडा कालिया बोदारे बारह हाथ खंडा बाहरिब सही बेल। इसका मतलब यह है, यहाँ पे जो माँ सरला है वो सो मालिका में जो लिखा है सोलह मंडल, सोलह मंडल के बारे में जो लिखा गया है वहाँ पे आद्य मंडल जो है वो है माँ सरला मंडल। माँ सरला जब आदेश देंगे उसी समय कटक में वहाँ पे वार लग जाएगा। जो कटक और भुवनेश्वर जो ट्विन सिटी है, कटक में वहाँ पर एक वार आरंभ हो जाएगा। और उसी के चलते एक जो मालिका वर्णित जो प्रसिद्ध जगह है उसका नाम है कालिया बोदा। कालिया बोदा में बारह हाथ खंडा, बारह हाथ तलवार जो है उसी समय वो निकलेगा। इसके साथ साथ ये भी लिखा है जोबरा से जटनी तक भयंकर युद्ध होगा। यहाँ पर एक जगह है जोबरा, और भुवनेश्वर के आउटस्कर्ट में एक जगह है उसका नाम है जटनी। तो जोबरा से लेकर जटनी तक वार मतलब वायलेंस या राइट्स या फिर पता नहीं एक वार जैसा माहौल बन जाएगा। इसमें साथ साथ ये भी लिखा है उड़ीसा पर तीन तरफ से आक्रमण होगा। उड़ीसा से तीन तरफ से आक्रमण होगा। मतलब हमें तो पुलिन बिहारी पंडा जी बार बार ये बोल रहे हैं कि उड़ीसा के जो पश्चिमी दिशा है संबलपुर, वहाँ से भी जो है शत्रु उस उस रास्ते पर भी घुसेंगे, और जो है हमारा पोर्ट पारादीप और कोणार्क उसी के रास्ते में भी जो है शत्रु जो है वहाँ पे घुसेंगे। श्री मंदिर के अंदर विदेशी पर्यटक घुसने के साथ साथ कई अनहोनी घटना भी घटेगा। तो मतलब ये तो बार बार हो भी चुका है। और देखिए उस समय 500 साल पहले, उस समय जब भक्ति का दौर था, मतलब उस समय पंचसखाओं ने लिखे हैं कि आगे चल के ऐसा ऐसा होगा, श्री मंदिर में जो है मतलब विदेशी वर्जित हैं, विदेशी जो पर्यटक हैं वो अंदर नहीं जा सकते हैं और वो बार बार ऐसा होगा। इसका मतलब है कि कई सारी अनहोनी घटना जो मतलब मतलब हमारा कान कभी सुना नहीं होगा, हमारा आंखें कभी देखा नहीं होगा, प्रकृति के विपरीत होगा, ये सब कुछ चीज़ें जो है सामने निकल के आएगा।